कोरोना वाइरस को लेकर भारत में जागरुकता की मुहीम में मेरे हिस्सदार बनने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद आज हम बात करेंगे लेटस्ट अब्डेट ओन इंडिया's first confirmed case on कोरोना वाइरस भारत में इस वाइरस के फैलने कितने chances हैं? दूसरा, WHO ने फाइनली कोरोना वाइरस को global health emergency declare कर दिया है इसके क्या माइने हैं? भारत और पूरे wish को लेकर इसके साथ ही ये भी बात करेंगे कि चाइना का इस वाइरस को लड़ने में कौन-कौन से देश सामने आए है और सबसे important question, क्या अभी तक इस deadly वाइरस का कोई इलाज, कोई vaccination आविशकार हुआ है? और ऐसी situation में ये बहुत important हो जाता है कि हम जाने ये वाइरस फैला कैसे? साथ ही इस वाइरस के लक्षनों को time पे पहचान कर हम अपना बचाफ कैसे कर सकते हैं? क्योंकि ये time sensitive topic है, अगर मेरे द्वारा दी गई कोई भी जानकर ये obsolete हो गई है, या फिर पुरानी हो गई है, तो please comment करके update कर दें, ताकि सभी तक latest information पहुँच सके. सबसे पहले बात कर लेते हैं, coronavirus का बहारत में सबसे पहला case. 30 जनवरी को इंडिया के southern state of Kerala में, 300 district में, भारत का पहला coronavirus positive case report किया गया है. Infected patient एक female student है, जो Wuhan University में पढ़ती है, और चाइना से Keral अपने घर लोटते समय, एरपोर्ट पे उनका test positive पाया गया है. Wuhan, China का वही शहर है, जहां से ये फैलना शुरू हुआ, और दुनिया में America, Thailand, Australia, India समेथ 21 देशों तक फैल गया है. Indian Ministry of Health and Family Welfare ने ये confirm किया है कि अब ही ऐसी घबराने वाली स्तीती नहीं है उस student की, उसको isolation में रखा गया है और उसको closely monitor किया जा रहा है. India में अभी तक total 900 suspected cases, जिनमें korona virus से मिलते जुलते symptoms देखने को मिले हैं. इन में से 806 cases केरला के ही report हुए है. सभी लोगों को under observation रखा गया है, उनके samples लिये जा चुके हैं और साथ ही उनका इलाज चल रहा है. इंडिया में अभी तक के virus काफी हद तक controlled है, लेकिन चिंता की बात ये है कि भारत में population बहुत जादा होने की वज़े से इसका बड़े स्तर पे फैलने का खत्रा है. और अगर एक बार outbreak हो गया, तो काभू करना बहुत मुश्किल हो जाएगा. क्योंकि फिर भारत में चाइना से इंडिया ट्रावल किया है. और यदि वे बुकार, खासी जैसे कोई भी लक्षन को अनुभफ कर रहे हैं, तो nearest health facility में self-reporting करें और आगे आएं. साथ ही 24-7 help line number जारी किया गया है. 011-239-78046. अगर आपको कोई भी जान कर चाइना की वहान शहर में फसा है, तो contact करके help ली जा सकती है. अभी तक पूरी दुनिया भर में इस खतरनाक वायरस से 170 लोग अपनी जान गवा चुके हैं. और 8100 से जादा confirmed case है जो अपने जिंदगी से जूज रहे हैं, जिनको hospitalized किया गया है और इलाज चल रहा है. और मैं आपको ये बता दू कि situation इस टाइम ऐस से constant touch में हैं और logistics का इंतजाम कर रहे हैं और भारतियों को वापिस देश लाने के लिए planes ready कर लिए गए हैं. अभी चाइना से फ़स formal permission की wait हो रही है. अब बात करते हैं कि WHO ने इस चीज़ पे क्या कदम उठाया है? WHO यानि की World Health Organization ने Thursday को मीटिंग में जान लिवा coronavirus को Global Health Emergency घुशित किया है. इस पर कुछ देशों ने WHO को ये कहकर criticize किया है कि ये declare करने में इतनी देरी क्यों हुई? हाला कि WHO कहना है कि 170 की 170 मौते चाइना में ही हुई है. According to WHO Chief, the main reason for this declaration is not what is happening in China, but what is happening in other countries. WHO के लिए चिंता का विशे इसलिए बना हुआ है ये क्योंकि weak health system वाले देशों में ये बहुत तेजी से फैल सकता है. Coronavirus से पीरित लोगों की संख्या 2003 में फैले SARS के नंबर को पार कर चुकी है. दुनिया भर के scientists coronavirus के vaccine को खोजने में लगे हैं. साथ ही US, Australia के private hospitals और medical companies भी इसके कोई antidote पे research कर रहे हैं. ये भी news है कि Italy ने चाइना से आने और जाने वाली सभी flights कैंसल कर दी हैं. वही पाकिस्तान सरकार ने वोहान शहर से coronavirus से पीरित अपने ही नागरिकों को नहीं निकालने का फैसला लिया है. सबसे जरूरी चीज़ अब देखते हैं कि इस coronavirus के symptoms क्या हैं. धीरे धीरे coronavirus महामारी क का रूप लेता जा रहा है. इसके शुरुवाती लक्षन जैसे की खासी, जुकाम, headache, runny nose, बिल्कुल fever जैसा लगता है. तो जब तक डॉक्तर के पास इलाज के ले जाते हैं तो virus पूरे body के important organs जैसे की heart, kidney, liver तक फैल जाता है. तो recovery almost impossible हो जाती है. जब तक body के इस virus के symptoms देख लिखने में आते हैं, हमारी body से infected हो चुकी होती है. अब मैं आपको बताओंगी कि क्या coronavirus का भी तक कोई इलाज possible है? इस वकड़ना वाइरस का कोई treatment नहीं है. जी हाँ, अभी तक इस virus का कोई antidote या vaccination नहीं ढूंडा गया है. इसका symptom based treatment है. जिसका मतलब ये है कि जिस जिस body part प उपचार किया जाता है. हाला कि initial stage पे इसको control किया जा सकता है. आप उस चीज़ से बात करेंगे जो आप सब के लिए सबसे जादा important है. कि कैसे आप coronavirus से अपना बचाव कर सकते हैं. पहला, अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति के समपर्क में हैं, जो अभी चाइना या फिर affected country से travel क कर किया है. और आपको खासी, जुखाम या बुखार जैसा लग रहा है. तो जल्दी से जल्दी अच्छे डॉक्टर के पास जाके consult करें और अपना चेक अप कर वाले. दूसरा, international travel में चाइना जाने से बच्चे. और अगर आपकी flight car stop over है, तो try करें कि दूसरे route के through flight book कर वा और चौथा, क्योंकि इसके symptom खासी बुखार या निमोनिया जैसे हैं, तो जो साफधानिया आप उस टाइम बरतते हैं, वही हमने coronavirus के लिए बरतनी है. जैसे कि अपने आसपास सफाई रखनी है, छीकते होए मूँ पे रुमाल रखना है, टाइम टाइम पने हातों को धोना ह तो ये सब precautions आप बहुत ही easily रख सकते हैं और आपको ये coronavirus से थोड़ा बचाव दे सकते हैं. अब पांचवी और सबसे जरूरी चीज़, अगर आपको ये video informative लगी हो, जादा से जादा लोग तक इसको पहुचाए, coronavirus के बारे में भारत में awareness बढ़ाने में आप भी भागिदा इससे पहले मैंने पिछली वीडियो में coronavirus को end to end explain किया है, कि ये क्या है, symptoms क्या है, कहां से पैदा हुआ और क्या है curable है, अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखी है, तो उसका link मैंने नीचे description box में दिया हुआ है, जरूर देख लें, और इस वीडियो को awareness फैलाने के ल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, और जब आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि सभी लेटस्ट वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल जाएं, मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, until then अपन और अपनों का ख्याल रखें, उन्हें धेर सार प्यार करें, please share if you care for human life.